अस्सलाम वालेकुम। Hello guys, welcome to Rani's garden. ये देखिए हमारा अरेंथेमम का प्लांट। तो ये जो है एकदम बुशी थे और बहुत ही प्यारे लगते थे। इस पर वीडियो मैंने डाली हुई है, आप लोग देख सकते हैं। और अब इनकी हालत देखिए क्या हो रहा है, एकदम डंडियाँ बची हैं इसमें। कोहरे पाले की वजह से सारी पत्तियाँ इनकी झड़ चुकी हैं। अब किसी किसी टहनी में एक दो पत्तियाँ बची हैं और किसी टहनी में तो कुछ बचा ही नहीं, लग रहा डंडियाँ लगी हुई हैं। तो अब मैं इनको कट कर रही हूँ और कट करके भी थोड़े टाइम के लिए इनको पानी में डाल दूँगी। और उसके बाद ये जो डंडियाँ दिख रही हैं इनको भी हटा के और फिर जो है हटा दूँगी और फिर इनमें जो है फर्टिलाइज़ कर दूँगी इनको। तो इसमें जो है नई लीव्स आएंगी, जो है प्लांट सारा बुशी हो जाएगा। <clears throat> सॉरी। और ये जो नई जो है टहनियाँ कट रही हैं, इनसे नए प्लांट तैयार हो जाएंगे। तो कहने का मतलब ये कि इस ठंडक में सब पेड़ पौधों का इतना बुरा हाल हो गया। इस इस साइड जो है ठंड बहुत ज़्यादा पड़ी, हफ्तों धूप का नज़ारा ही नहीं हुआ। अब तो खैर एक दो दिन से धूप निकल रही है, आज भी धूप निकली हुई है। तो अभी एक हाथ से कैमरा था मेरे हाथ में और एक हाथ से मैं काम करती, बन नहीं रहा रहा था। मेरी देवरानी है तो मेरा सपोर्ट सपोर्ट सिस्टम है थोड़ा सा, और क्योंकि उनको गार्डनिंग का तो शौक़ नहीं है बिल्कुल भी, और अगर मैं कह दूँ तो कुछ लग भी जाती है हमारे साथ, कुछ करवा लेती हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन मूवी वगैरह बन बनानी हो वीडियो तो खैर बना देती हैं। तो ये देखिए, गार्डनिंग किसी अकेले का काम नहीं है, बहुत ज़्यादा काम होता है गार्डनिंग में। लेकिन सवाल ये है कि ना मेरे बच्चों को शौक़ है ना हस्बैंड को, और बल्कि उल्टा नाराज़ होने लग जाते हैं अगर थक जाओ या कह दो कि बहुत थक गए आज सारा दिन इसी में लगे रहे, तो सब कहते हैं बिला वजह के कामों में तो लगी रहती हैं सारा सारा दिन, थक नहीं जाएंगी। अब उनको कौन समझाए कि बिला वजह के काम नहीं है, जुनून है हमारा, पैशन है। तो बहरहाल इसको कंटिन्यू रखना है। अब देखिए मैं कितना क्या कर पाती हूँ, क्योंकि तबीयत ख़राब है मेरी, तो बैठना मना है, जैसा कि मैं हर वीडियो में कहती हूँ। तो कैसा कितना मैं कर सकती हूँ चेयर पे बैठ के, उतना करूँगी। और बहरहाल आजकल यही चल रहा है, प्रूनिंग और कटिंग का काम हमारा, तो यही सब लगा हुआ है। बारिश वारिश के भी कुछ आसार नज़र आ रहे हैं, धूप छाँव हो रही है, तो थोड़ा सा मौसम और खुल जाए, अच्छा हो जाए, फिर मैं फर्टिलाइज़ कर दूँगी अपने plants को, थोड़े थोड़े सही, क्योंकि बहुत सारे plants हैं मेरे पास, लेकिन देखभाल ना होने की वजह से बहुत सब ख़राब भी हो रहे हैं, ख़राब हो गए हैं।
बस यही सब है। अब की सर्दियों वाले प्लांट तो मैं ज़्यादा ला ही नहीं पाई, जो लाई भी तो उसमें कुछ मर गए, कुछ चले, बस यही सब रहा क्योंकि पूरी सर्दी मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रही। चलिए गाइज़, अल्लाह हाफिज़, बाय।